तो जय हिंद गाइस, आज की इस ब्लॉग में आपका स्वागत है गाइस। आज यहाँ पे बिरयानी का प्रोग्राम रखा गया है जो कि शुद्ध शाकाहारी बिरयानी है। तो यहाँ पे चूल्हा वगैरह रख लिए हैं। उसके बाद यहाँ पे सभी लोग जुट चुके हैं। यहाँ पे मोहित भी हैं, दीपू हैं, हम हैं अभी फ़िलहाल तो। फ़िलहाल हम ही लोग हैं। तो अभी यहाँ पे सब्ज़ी वगैरह आ चुकी हैं तो सब्ज़ियाँ यहाँ पे देख सकते हैं, चावल आ चुका है। तो यहाँ पूरा सामान रखा है और यहाँ मोहित सर भी खड़े हैं। तो आग यहाँ पे जल चुकी है। तो ये देखिए मोहित अभी पानी गरमा रहे हैं। <laughs> भाई पूरी तरीके से कढ़ाई में अदान जिसे बोलते हैं, वो हो रहा है तैयार और सब्ज़ियाँ कतर उठी हैं। तो गाइस देख सकते हैं आप यहाँ पे मोहित जुटे हुए हैं अपने काम में और इतनी बिट्टी यहाँ पे मुँह लग रही है सबका। <laughs> और ये देखिए सलाद वगैरह सारा कतर उठा सब्ज़ियाँ। यहाँ पे टमाटर भी कतर लिए हैं, तेल वगैरह सारा आ गया है। और ये देखिए नींबू, इसका इस्तेमाल क्या होएगा इस ये आपको कमेंट में बताना है। और ये बिरयानी में क्यों पड़ता है इसे भी आपको कमेंट में बताना है। गाइस हमारा पानी गर्म हो गया है और ये मोहित कहीं जा रहे हैं। तो अभी हम इसमें चावल ढीलेंगे। तो यहाँ पे चावल वगैरह सारा ढील चुके हैं। उसके बाद ये चिमटे में आग लग रही है गाइस, इसमें पन्नी ढीले थे वही पन्नी के कारण इसमें आग पकड़ ली है। बीन है गाइस, सोयाबीन का पानी निकाला जा रहा है और इसे तलेंगे। और यहाँ सब्जियाँ लगी हुई हैं और यहाँ पे चावल हमारा पक चुका है, देख सकते हैं इसके अंदर हमारा चावल है। तो गाइस यहाँ पे चावल हमारा देख सकते हैं किस तरीके का है। तो यहाँ पे मटर वगैरह खाट पे ही रखी हुई हैं। तो मोहित यहाँ पे लहसुन वगैरह मसाला जिसे बोलते हैं सब भूंज रहे हैं, तेल में फ्राई कर रहे हैं अभी। तो अच्छी तरह मसाला पकाने के बाद यहाँ पे शिमला मिर्च जा चुकी है। तो यहाँ पे सोयाबीन वगैरह रखी है और मसाला भी इसके साथ रखा हुआ है एवरेस्ट का, और इसमें और भी मसाले जो पड़ते हैं उसे रखे हैं। और यहाँ पे हमारा टमाटर अंदर के कढ़ाई में जा रहा है। <laughs> देख सकते हैं किस तरीके से चूल्हा में आग बनाने में क्या होता है। यहाँ दीपू भी आ चुका है, लगता है इसके नाकों तलक महक पहुँच चुकी है। तो ये देखिए <laughs> शैतानी कूट कूट के भरी हुई है। <laughs> सोयाबीन का टेस्ट ले रहा है अभी। <laughs> तो गाइस यहाँ पे सोयाबीन खाई जा रही है। उसके बाद ये मोहित मसाला को ढक दिए हैं ताकि ये पक जाए अच्छी तरीके से। तो ये सब मोहित ही बना रहे हैं क्योंकि यार इनको बहुत एक्सपीरियंस है। यहाँ पात गोभी भी डील दिए हैं क्योंकि इन्हें बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है ये सब चीज़ का, ये हलवाई का काम भी कर चुके हैं। तो ये मोहित सर आपके पढ़ाई के साथ साथ खाना भी बनाना जानते हैं, तो इनसे खाना की recipe भी सीख लेना आप लोग। <laughs> तो देख सकते हैं किस तरीके से जुटे हुए हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे अच्छी तरीके से गोभी अभी पक जाएगी।
तो गोभी पक को ढाँक दे रहे हैं यहाँ पे ताकि ये अच्छी तरीके से पक जाए। ये देखिए दिव्यांश के साथ फुल मस्ती हो रही है और ये दीपू मस्ती कर रहा है, इसके पैर में चोट लगी है तो भी ये मुँह लग रहा है सबका। तो यहाँ पे गोभी पक चुकी है थोड़ी देर में और ये दिव्यांश मस्ती कर रहा है अभी। तो मस्ती करते हुए देखिए हरकतें, ये सब हरकतें हैं गाइस, बच्चों की होती रहती हैं। यहाँ बिट्टी भी इसे फॉलो कर रही है, सेम टू सेम काम कर रहा है। और यहाँ पे रंजीत भाई भी आ चुके हैं, ये देखिए। तो रंजीत भाई आए, यहाँ पे चावल जाने लगा। तो गाइस अभी इसमें चावल ढीले जाए, पहले नमक दे रहे हैं दे रहे हैं, उसके बाद इसे नमक को इसमें ढील दिए हैं। उसके बाद अब इसमें चावल भी जाएगा। तो यहाँ पे चावल जा चुका है। इस ब्लॉग में आपको बिरयानी बनाने की पूरी recipe भी मैं सिखा दे रहा हूँ और ये बन के तैयार हो चुकी है, देख सकते हैं इसकी फ़ोटो खींची जा रही है। तो इसका स्टेटर लगाया जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं सभी लोग बैठ चुके हैं खाने के लिए भी। तो यहाँ पे खाना पीना सब स्टार्ट हो चुका है। मोहित सर परस रहे हैं आपके अरे और यहाँ पे घर के लिए भी पैकिंग हो रही है। ये देखिए दिव्यांश भंडारे में आया था और प्रसाद लेकर चला गया। और यहाँ पे सौरभ वगैरह हम लोग आ चुके हैं अब खाना खाने के लिए। फ़िलहाल हम लोग बैठ चुके हैं, हम हैं, सौरभ हैं और तीन लोग हैं। और ये मोहित सर भी अपने भोजन की थाली पर, अबे बाद में पड़ोस के खा लेना, पर मोहित को अभी भूख लगी है इसलिए अभी ही खाएंगे। <laughs> यहाँ पे खाना स्टार्ट हो चुका है, देख सकते हैं किस तरीके का हमला जा रहा है, मतलब खाया जा रहा है। <laughs> ये देखिए गाइस <laughs> मस्ती वगैरह चलती रहेगी। और यहाँ पे ये मोहित भी बैठ चुके हैं और ये भी खाना खाने जा रहे हैं। तो गाइस बिरयानी हमारी कैसी है आपको कमेंट में बताना है। फ़िलहाल
कैसे हो?
तो यहाँ पे खा पी चुके हैं सभी लोग। फिलहाल यहाँ पे ढिकार वगैरह आ रही हैं। तो यहाँ पे पार्टी हो गई थी, सभी लोग खा पी के घर जा चुके हैं।
पार्टी पे पार्टी हो रही थी,
अभी हम ही लोग बचे हैं।
ऐसी पार्टी होनी चाहिए।
यहाँ पे पत्तल वगैरह इकट्ठा हो गई है। यहाँ पे एक बार देख सकते हैं कढ़ाई वगैरह पूरी खाली हो चुकी है, देख सकते हैं।
बहुत अरे भाई,
तो आप लोगों का प्यार और सपोर्ट ही है जो यहाँ पे ऐसा हो रहा है।
अरे पेट मत दबाओ, खा लिया हूँ यार।
तो अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखिएगा और मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद,
जय भारत।
जय भारत।